Welcome to the YouTube channel Graphically. आज के इस वीडियो में पढ़ेंगे time &work के बारे में। तो यहाँ पर आपको दो चीज़ें दी गई होंगी, टाइम और वर्क। आपको बताया जाएगा कि कुछ लोग हैं वो कुछ काम कर रहे हैं कुछ दिनों में, तो इसमें कितने डिफरेंट टाइप्स के आपके क्वेश्चन बनते हैं उनको करेंगे। तो देखिए पहला क्वेश्चन है आपका, पहला क्वेश्चन है Vandana completes a work in thirty five days, what work will she do in one day. मतलब वंदना जो है किसी काम को पैंतीस दिनों में करती है, तो एक दिनों में वो काम का कितना पार्ट करेगी। तो देखिए जैसे यहाँ पर कहा गया है थर्टी फाइव डेज़ में वो पूरा एक काम कंप्लीट कर लेती है, मतलब मान लीजिए थर्टी फाइव डेज़ में वो वन यूनिट काम करती है। अब आपके कहा जा रहा है कि वन डे, वन डे में कितना काम करेगी, वन डेज़ में। तो वन डेज़ में सिंपली जैसे आपका यहाँ पर thirty five by thirty five हो गया, तो यहाँ पर आप one by thirty five unit कर दीजिए। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं जो आपका टाइम है और जो आपका वर्क है वो एक डायरेक्ट प्रोपोर्शन में चलते हैं। तो अगर हम time &work की बात कर रहे हैं तो जो आपका टाइम होता है और वर्क होता है ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन में होते हैं। मतलब आपका टाइम जितना बढ़ेगा या घटेगा उसी के अकॉर्डिंग आपका वर्क चेंज होगा। जैसे यहाँ पर आप देखें थर्टी फाइव डेज़ से वन डेज़ हो गया, तो जो आपका वर्क है वो वन बाई थर्टी फाइव हो गया, मतलब उतना ही यूनिट आपका रिड्यूस हो गया जितना कि आपका, अ, टाइम रिड्यूस हुआ था। तो यहाँ पर अगर आप time &work की बात करें तो time &work में जो रिलेशन होता है वो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में होता है। इसके अकॉर्डिंग अगर आप पर्सन की भी बात करें, पर्सन और वर्क की, तो पर्सन और वर्क के बीच का भी जो रिलेशन होता है वो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में होता है। मतलब अगर मान लीजिए कोई लोग हैं वो पैंतीस दिनों में किसी काम को कर लेते हैं, मान लीजिए पाँच लोग हैं, फाइव पर्सनस हैं, और ये किसी काम को पैंतीस दिनों में करते हैं, मतलब वो वन यूनिट काम जो है पैंतीस दिनों में करते हैं, one unit in thirty five days. तो अगर आपसे कहा जाए कि दस पर्सनस हो जाएं, मतलब दस लोग हो जाएं, तो उसी काम को कितना करेंगे, मतलब अगर थर्टी फाइव डेज़ तक ही कर रहे हैं तो वो आपका दो, दो यूनिट्स हो जाएगा। मतलब कि दस पर्सनस हैं, अ, आपके पाँच पर्सन से पहले वन यूनिट काम करते थे उतने ही दिनों में, अब अगर नंबर ऑफ पर्सन आप डबल कर दीजिए, मतलब पाँच से दस हो गया, तो आपका टाइम, अ, आपका जो वर्क है वो वन से टू यूनिट हो जाएगा। तो ये हो गया कुछ। अब इसके बाद अगर आप बात करो टाइम एंड, अ, पर्सन की, टाइम और पर्सन की, मतलब मान लीजिए पाँच पर्सन थे, पहले पा-, पैंतीस दिनों में उसी काम को करते थे, अब अगर आपसे कहा जाता है कि दस पर्सन है उसी काम को कितने दिनों में करेंगे, तो यहाँ पर आप देखिए पहले जो है पाँच पर्सन पैंतीस दिनों में करते थे, अब अगर दस आदमी हो गए तो अब आपका टाइम जो है वो आधा लगेगा, जैसे आपके डबल हो गए तो यहाँ पर thirty five by two days हो जाएगा। वन यूनिट काम ही अगर आपसे पूछा जाए कि वन यूनिट काम ही वो कितना दिनों में करेंगे, तो वो थर्टी फाइव बाई टू, मतलब ये हो गया कि आपके पर्सन जो है डबल हो रहे थे तो आपका टाइम जो हो गया वो हाफ हो गया। मतलब पर्सन और टाइम का जो रिलेशन होता है वो इन्वर्सली रिलेशन होता है, मतलब पर्सन जिसके अकॉर्डिंग आपके चेंज होंगे उसी के अकॉर्डिंग आपका टाइम जो है इन्वर्सली रिलेशन में चेंज होगा। मतलब आपके पर्सन मान लीजिए बढ़ रहे हैं, जैसे दस लोग थे किसी काम को पंद्रह दिनों में कर रहे थे, आपसे कहा जा रहा है कि बीस लोग हों तो उसी काम को कितने दिनों में करेंगे, तो बीस लोग हो जाएंगे तो आपका पंद्रह दिनों के बजाय हाफ दिन लगेगा, सेवन पॉइंट फाइव डेज़ लगेगा। तो ये हो गया आपका एक बेसिक पार्ट। अब हमारा ये क्वेश्चन भी हो गया। अब इसके बाद हम डिफरेंट टाइप्स टाइप्स के क्वेश्चंस करेंगे, तो उससे हमारा क्लियर हो जाएगा बिल्कुल कॉन्सेप्ट कि हमें time &work के कॉन्सेप्ट को कैसे करना है, उनको कैसे यूज़ करना है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, Kavi does one by thirteen part of a certain work in one day, in how many days he complete the whole work. मतलब कवि जो है वन बाई थर्टीन पार्ट का जो एक काम है, काम का one by thirteen part one day में करता है। मतलब मान लीजिए कोई काम है आपका, वो है टोटल वन यूनिट, और जो कवि है, पर्सन है आपका एक, ये क्या करता है, ये वन डे में, वन डे में एक दिन में वन बाई थर्टीन पार्ट जो है कर लेता है, मतलब वन बाई थर्टीन यूनिट काम एक दिन में करता है। तो आपसे कहा जा रहा है कि कितने दिनों में वो पूरे काम को पूरा कर सकता है। तो यहाँ पर आप देखिए आपको दिया गया है वन डे में वन बाई थर्टीन यूनिट काम करता है। तो यहाँ पर आप देखो ये आपका टाइम दिया गया है और ये आपका वर्क है। तो जैसा कि अभी हमने पिछली, अ, क्वेश्चन में सीखा कि आपका टाइम और वर्क जो होता है वो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में होते हैं, पर्सन और वर्क जो होता है वो डायरेक्ट प्रोपोर्शन में होते हैं, टाइम और जो आपका पर्सन होता है ये इनवर्स प्रोपोर्शन में होते हैं। तो यहाँ पर आपका टाइम और वर्क दिया गया, पर्सन का कहीं पर भी नाम नहीं है। तो यहाँ पर time &work, तो आपका देखिए टाइम अगर वन डे लग रहा है थर्टीन यूनिट के लिए, तो अगर आप वन यूनिट काम की बात करो, मतलब पूरे काम की, पूरा काम आपका वन यूनिट है, वन बाई थर्टीन पार्ट वो वन डे में कर रहा है। तो अगर वन यूनिट की बात करें हम, वन यूनिट काम, तो यहाँ पर आप देखिए थर्टीन से आपने यहाँ पर मल्टीप्लाई किया, सेम एज यहाँ पर आप थर्टीन से मल्टीप्लाई करोगे आ जाएगा थर्टीन डेज़। तो थर्टीन डेज़ में इसको पूरा काम करने में टाइम लगेगा थर्टीन डेज़, वन यूनिट काम करने में थर्टीन डेज़। तो आंसर हो जाएगा आपका थर्टीन डेज़। तो ये देखिए ये तो बिल्कुल सिंपल टाइप के क्वेश्चन हैं, इससे भी हम डिफरेंट टाइप्स के जो कॉम्प्लेक्स टाइप के क्वेश्चन बन सकते हैं उनको करेंगे। तो देखिए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके सामने, P can do a work three times faster than Q and therefore takes forty days less than Q. Find the time in which P and Q can complete the work individually. तो देखिए इस क्वेश्चन में आपसे कहा जा रहा है दो लोग हैं, एक लोग है पी, एक लोग है क्यू। क्यू जो काम करता है उससे थ्री टाइम फास्ट आपका पी काम करता है, और क्यू को काम करने में जितना टाइम लगता है उससे चालीस दिन कम लगता है पी को काम करने में। ठीक है, तो मान लीजिए एक दिन में क्यू जो है आपका वन यूनिट काम करता है, ये हमने मान लिया। तो आपका पी जो है एक ही दिन में वो थ्री यूनिट काम कर लेगा क्योंकि थ्री टाइम्स फास्टर है। ओके, यहाँ तक ठीक है। फिर उसके बाद आपसे कहा जा रहा है कि क्यू को काम करने में पी से चालीस दिन ज़्यादा लगते हैं, या आपको कह लीजिए कि पी को क्यू से चालीस दिन कम लगते हैं। मान लीजिए क्यू ने जो है टी दिनों तक काम किया, तो ये इसका टोटल काम कितना हो जाएगा, one into two, one into T, one into two T unit, ये हो जाएगा आपका क्यू का काम। इधर लिखते हैं वन इंटू टी यूनिट, अगर ये टी डेज़ तक काम करता है, टी डेज़ वर्क्स, तो ये हो जाएगा वन इंटू टू यूनिट, या तो आप लिख सकते हो टी यूनिट, अगर इसने टी दिनों तक काम किया। अब ये मान लीजिए टी दिनों तक काम कर रहा है तो ये टी माइनस फोर्टी दिनों तक काम करेगा और उतना ही काम ये कर देगा, ठीक है। तो यहाँ पर ये एक दिन में तीन यूनिट काम करता है, तो अगर ये आपका टी दिनों तक काम करेगा चालीस माइनस टी दिनों तक, सॉरी टी माइनस फोर्टी दिनों तक, टी माइनस फोर्टी दिनों तक थ्री यूनिट्स के हिसाब से, तो आपका जो काम हो जाएगा वो हो जाएगा three T minus one twenty units. और ये दोनों काम आपके बराबर है, मतलब ये जितने दिनों में काम करेगा उसमें से चालीस दिनों में आप घटा दीजिए तो उतना ही काम ये उतने दिनों में कर लेगा जो आपके दिन आएंगे। और एक दिन में तीन यूनिट करता है तो टी माइनस फोर्टी डेज़ में आपका इतना वर्क हो गया, तो यहाँ तक बिल्कुल ओके है। फिर आप देखिए ये दोनों को हम इक्वल कर देंगे तो आपका जो टाइम है वो निकल आएगा। अब अगर आप काम का भी निकालना चाहते हैं वैल्यू, कितना काम इन दोनों ने किया है, तो वो भी आपका फाइंड आउट हो जाएगा। तो पहले टी को फाइंड आउट करते हैं, क्या हो जाएगा यहाँ से आप देखिए थ्री टी है और यहाँ पर वन टी है, तो three T minus one T मतलब टू टी आ जाएगा और टू टी बराबर वन ट्वेंटी, तो टी की जो वैल्यू है आपकी आ जाएगी सिक्सटी डेज़, ठीक है। मतलब जो आपका क्यू है उस काम को साठ दिनों में करेगा, क्यू को काम करने में साठ डेज लगेंगे और पी को काम करने में इससे चालीस दिन का मतलब बीस दिन लगेंगे। और जो काम होगा, काम की वैल्यू जो होगी आपकी वो हो जाएगी, यहाँ से आप देखो सिक्सटी, सिक्सटी यूनिट इसने भी काम किया, यहाँ पर आप देखिए इस फॉर्मूले में रखेंगे कितना आ जाएगा, यहाँ पर आप देखिए इसने बीस दिनों तक काम किया, बीस गुणे तीन सिक्सटी यूनिट, तो सिक्सटी यूनिट काम इन लोगों ने इसने पी में बीस दिनों में किया और आपके क्यू ने सिक्सटी दिनों में किया। तो ये हो गया आपका क्वेश्चन। अब इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, if twelve man can finish a work in twenty days then find the number of days required to complete the same work by fifteen में। मतलब पंद्रह लोग जो हैं किसी काम को मिल करके करते हैं बीस दिनों में, सॉरी बारह लोग जो हैं, बारह लोग हैं वो किसी काम को करते हैं बीस दिनों में टोटल। मान लीजिए टोटल आपका काम है वन यूनिट है, तो बीस दिनों में वो काम करते हैं। अब अगर हम कहें कि बारह मैन अगर आपके एक दिनों में कितना काम करेंगे तो वो कितना करेंगे, वो हो जाएगा वन बाई ट्वेंटी यूनिट्स, ठीक है। अब आपसे पूछा जा रहा है find the number of days required to complete the same work by fifteen man. तो हमें बताना है कि पंद्रह लोग अगर इसी काम को करेंगे तो वो कितने दिनों में करेंगे। तो यहाँ पर देखिए बारह आदमी एक दिन में इतना काम करते हैं, तो अगर हमसे कहा जाए कि एक आदमी एक दिन में कितना काम करेंगे तो ये हो जाएगा आपका one by twenty into twelve unit. यहाँ पर आप देखिए आदमियों का और टाइम का इनका प्रोपोर्शनल जो होता है डायरेक्ट प्रोपोर्शन में होता है वर्क की, तो सेम यही आप कॉन्सेप्ट यहाँ पर लगा रहे हैं। यहाँ पर आपका ट्वेंटी डेज़ था तो ट्वेंटी डेज़ में ये वन यूनिट काम करते थे तो वन डे में वन बाई ट्वेंटी यूनिट काम करेंगे। अब बारह आदमी आपके वन बाई ट्वेंटी यूनिट काम कर रहे हैं एक दिन में, तो अगर एक आदमी एक दिन में का, काम कितना करेगा तो वो ये इस तरह से हो जाएगा आपका। अब आपसे कहा गया कि पंद्रह आदमी इसी काम को कितने दिनों में करेंगे, तो फिफ्टीन मैन एक दिन में देखिए कितना काम कर रहे हैं, एक दिन में करेंगे fifteen into twenty into twelve, इतना काम हो गया आपका, इतना यूनिट करेंगे।
अब आपका टोटल काम कितना है वो है वन यूनिट, जो आपने एज्यूम किया था वन यूनिट काम। तो पहले तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, क्या आ जाएगा यहाँ से आप देखिए थ्री से ये कैंसिल आउट हो जाएगा, थ्री का यहाँ पे आएगा फिफ्टीन और यहाँ पर फोर, और यहाँ से आपका फोर कैंसिल हो गया, मतलब वन बाई सिक्सटीन यूनिट। तो ये देखिए पंद्रह मैन अगर एक दिनों में इतना काम करते हैं वन बाई सिक्सटीन डेज़, तो अगर इनको सिक्सटीन डेज़ के लिए काम करने को लिए दे दिया जाए तो ये वन यूनिट कर लेंगे। जैसे आप देखिए एक दिन में तो वन बाई सिक्सटीन यूनिट, तो अगर एक यूनिट की बात की जाए तो वो आपका सिक्सटीन डेज़ हो जाएगा। तो यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा सिक्सटीन डेज़, मतलब पंद्रह आदमी अगर इसी काम को करेंगे तो उनको सोलह दिन लगेंगे, सिक्सटीन डेज़ आपका आंसर हो जाएगा। अब इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the ten man can make twenty toys in twelve days working twelve hours a day, then in how many days can twenty four persons make thirty two toys working sixteen hours a day. मतलब दस लोग जो हैं मिल करके बारह दिनों में काम करते हैं और एक दिन में वो पर डे में बारह घंटे काम करते हैं, तो बीस खिलौने बनाते हैं। तो आपको बताना है कि अगर चौबीस लोग बत्तीस खिलौने बनाएं और एक दिन में सिक्सटीन आवर्स काम करते हैं तो उन्हें कितना दिन लगेगा थर्टी टू टॉयज़ बनाने में। तो देखिए यहाँ पर आपको क्या दिया गया है, दस मैन काम करते हैं बारह दिनों तक, ट्वेल्व डेज़, और ट्वेल्व आवर्स काम करते हैं तो कितने खिलौने बनाते हैं, ट्वेंटी टॉयज़ बनाते हैं। तो अगर आप देखिए दस आदमी हों और बारह के बजाय एक दिन काम करते हैं और एक घंटे काम करते हैं, मतलब एक दिन में एक घंटा काम करें तो कितना काम करेंगे, twenty by twelve by twelve, इतने खिलौने बनाएंगे। जैसा आप देखिए जितना आपका ये मान लीजिए वर्क है और ये आपका टाइम है, तो ये डायरेक्ट प्रोपोर्शन में चल रहे हैं, तो ये जितना आपका रिड्यूस हुआ उतना ये भी रिड्यूस होगा। तो यहाँ तक तो ओके है। अब इसके बाद आप बात करो अगर एक आदमी एक दिनों में एक घंटा काम करे तो वो कितने खिलौने बनाएगा, तो ये हो जाएगा twenty by twelve by twelve into ten, इतने टॉयज़ बनाएगा। अब आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है कि अगर चौबीस आदमी आपके काम करें और सिक्सटीन आवर्स अ डे काम करें, मतलब एक घंटे एक दिन में आपके सिक्सटीन आवर्स काम करें, तो उनको कितना टाइम लगेगा, उनको कितना दिन लगेगा बत्तीस खिलौने बनाने में, बत्तीस टॉयज़ बनाने में। तो देखिए यहाँ पर आपको पता है एक आदमी एक दिन और एक दिन में अगर एक घंटे काम करता है तो वो इतना बनाता है। तो अब यहाँ पर आप सभी को पुट करना स्टार्ट कर दीजिए। जहाँ पर आप देखो अगर वो सिक्सटीन आवर्स अ डे काम करें, वन मैन, यहाँ पर देखिए चौबीस आदमी दिया, डायरेक्ट आप सभी को रख दिए चौबीस मैन, और कितना दिन है आपको नहीं पता, मान लीजिए वन डे में, तो यहाँ पर आप वन डे ही अभी रखिए क्योंकि आपको डेज़ का पता करना है, और सिक्सटीन आवर्स वो एक दिन में काम करते हैं तो सिक्सटीन आवर्स, तो यहाँ पर ये सभी मल्टीप्लाई होंगे, twenty into twenty four into sixteen divided by twelve into twelve into ten twice.
तो ये इसको आपको सॉल्व करना है। यहाँ पे देखिए बारह दूना चौबीस हो गया, ये आपका वन ज़ीरो से वन ज़ीरो कैंसिल हो गया। यहाँ से आप देखो ये टू टू ज़ा फोर हो गया, फोर से आपका यहाँ पर थ्री से आप काटो तो ये आ जाएगा थ्री आ गया, sixteen by three, sixteen by three twice. देखो यहाँ पर आपका क्या हो गया, चौबीस आदमी अगर एक घ-, एक दिन में, अ, आपके, अ, सोलह घंटे काम करें तो वो सिक्सटीन बाई थ्री खिलौने बनाते हैं। अब आपसे पूछा क्या गया, अगर चौबीस आदमी सोलह आवर्स काम करें एक दिन में तो बत्तीस खिलौने वो बना पाएंगे, कितने दिनों में बना पाएंगे, ठीक है। तो आप देखो यहाँ पर सिक्सटीन बाई थ्री ट्वाइस, अब आपको यहाँ पर बत्तीस खिलौने बनाने हैं, तो आप यहाँ से निकाल लो कि एक खिलौना बनाने में, अब यहाँ से देखिए ये तो आपके फिक्स हैं, इसको आपको कुछ नहीं करना, अब आपको दिन निकालना है। तो यहाँ से आप देखो थ्री बाई सिक्सटीन डेज़ में चौबीस आदमी अगर सोलह घंटे काम करें तो वो एक खिलौना बनाएंगे, एक खिलौना बनाएंगे। आपको बत्तीस खिलौने बनाने हैं तो यहाँ पर आप बत्तीस से मल्टीप्लाई कर दो दोनों तरफ। तो यहाँ पर देखो आप बत्तीस से मल्टीप्लाई करोगे इधर भी, तो ये हो गया सोलह दूना बत्तीस, यह जाएगा आपका छः दिन। तो ये आपका आंसर आ गया सिक्स, सिक्स डेज़, ठीक है। तो यहाँ तक I think आपका क्लियर होगा। तो हमने बिल्कुल बेसिक से समझा है, बाकी अगर आप इसको जब आप ढेर सारे क्वेश्चंस लगाएंगे तो आपको आइडिया हो जाएगा कि हमें क्वेश्चन कैसे फास्ट सॉल्व करना है। तो ये बिल्कुल एक सिंपल सा है, बस बताने में आपका टाइम लग गया या फिर लिखने में, बाकी ये बिल्कुल लेंदी नहीं है। आप इसको करेंगे, जब आप करने लगेंगे बिल्कुल फास्टली तो ये बिल्कुल आपका मुश्किल से पाँच से दस सेकेंड लगेंगे आपको करने में। तो यहाँ से देखिए आपका जो आंसर आ गया यह आ गया सिक्स डेज़। अब इसके बाद देखिए एक लास्ट क्वेश्चन करते हैं, फिर इस वीडियो को एंड करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में करेंगे क्वेश्चंस को। तो देखिए लास्ट क्वेश्चन है आपका, क्वेश्चन है A can do a piece of work in ten days and B can do the same work in twelve days, how long will they take to finish the work if both work together. यहाँ पर देखिए दो लोग हैं, दो लोगों के काम करने के बताए गए हैं कि वो कितने दिनों में, अ, इंडिविजुअली काम करते हैं। एक है आपका पर्सन ए और एक है पर्सन बी। मान लीजिए वन यूनिट आपका काम है। अब आप क्या है, जो ए काम करता है वन यूनिट को वो दस दिनों में कर लेता है और जो बी काम करता है वो है बारह दिनों में करता है। अब आपसे पूछा क्या गया है, आपसे पूछा गया है कि अगर ये दोनों मिल करके काम करें तो वो कितने दिनों में करेंगे, ठीक। तो यहाँ से आप देखो ये वन यूनिट काम करता है टेन डेज़ में। तो अब हम पहले वन डे की बात करते हैं कि अगर ए जो है आपका ये वन डे में काम करेगा तो ये कितना करेगा, वन डे में ये वन बाई टेन यूनिट करेगा। यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं होगी I think आपको। फिर अगर आपका बी जो है बारह दिनों में एक यूनिट काम करता है तो एक दिन में ये वन बाई ट्वेल्व यूनिट काम करेगा, यहाँ तक भी कोई प्रॉब्लम नहीं। अब देखिए अगर दोनों जो है दिन में एक साथ काम करें, मतलब अगर वन डे में देखा जाए कि वन डे में दोनों मिल करके काम कितना कर रहे हैं, ए प्लस बी अगर दोनों मिल करके काम करें तो यहाँ पर आप देखो एक दिन में ये वन बाई टेन यूनिट कर देगा और ये आपका वन बाई ट्वेल्व यूनिट कर देगा। ये एक दिन में आपका काम की वैल्यू आ गई, कितना काम करेंगे इतना यूनिट, ठीक है। तो अब इसको देखिए सॉल्व करते हैं, ये आपका इधर एलसीएम हो गया नीचे वन ट्वेंटी और इधर आपका हो गया ट्वेल्व प्लस टेन मतलब कि twenty two divided by one twenty. तो इसको आप थोड़ा सा सिंपल करो, सिंप्लीफाई, तो ये आ जाएगा एलेवन बाई सिक्सटी। अब देखिए आप वन डे में ये एलेवन बाई सिक्सटी यूनिट काम करते हैं, तो अगर आपसे कहा जाए कि वन यूनिट काम कितने दिनों में करेंगे तो वो हो जाएगा sixty by eleven. Sixty by eleven days में इनको काम करने में टाइम लगेगा वन यूनिट। तो अगर दोनों मिलकर के काम करना चाहते हैं तो उनको सिक्सटी बाई एलेवन काम कर, सिक्सटी बाई एलेवन डेज़ का टाइम लगेगा। या फिर अगर आप इसको और थोड़ा सा इस तरह से लिखना चाहें तो फाइव लिख दीजिए यहाँ पर, एलेवन इंटू फाइव प्लस में five by eleven, five plus में फाइव बाई एलेवन। अगर आप इसको मिक्स्ड टाइप के फ्रैक्शन में लिखना चाहते हैं तो ये आपका आंसर होगा। तो यहाँ तक के वीडियो में हमने time &work का बिल्कुल एक बेसिक स्ट्रक्चर पढ़ा है। तो बिल्कुल बेसिक से यहाँ पर कोई भी आपकी ट्रिक नहीं है और ट्रिक हमें याद भी नहीं रहती, इसलिए हम कोई भी ट्रिक कभी भी नहीं पढ़ेंगे। जो बिल्कुल बेसिक मेथड एक होना चाहिए हम उसी को पढ़ेंगे। तो यहाँ तक हमने बिल्कुल पढ़ लिया बेसिक के बारे में, बिल्कुल बेसिक से time &work का। इसके बाद हम इसके नेक्स्ट वीडियो में time &work पर बेस्ड डिफरेंट टाइप्स के क्वेश्चन करेंगे नेक्स्ट वीडियोज़ में। और इसके बाद बिल्कुल इसी पर बेस्ड आपका एक चैप्टर है वर्क एंड वेजेस, मतलब कि आप जितना काम करते हैं वो हो गया आपका वर्क, और वेजेस का मतलब जितना आप सैलरी उसके लिए आपको दी जाती है वो हो गई आपका वेज। तो बिल्कुल उसी टाइप पे बेस्ड है। यहाँ पर बस आपको एफिशिएंसी निकालनी पड़ेगी, मतलब आप एक दिनों में कितना काम करते हैं। जैसे आप यहाँ पर ही क्वेश्चन में देख लीजिए, ये वन बाई टेन यूनिट करता है और ये वन बाई ट्वेल्व यूनिट करता है। अगर इन दोनों को साथ काम करने के लिए कुछ पैसे दिए जाते हैं, मान लीजिए छः हज़ार दिए जाते हैं, तो इनको किस रेशियो में डिवाइड करना पड़ेगा कि ये जितनी इनकी एफिशिएंसी है उनके अकॉर्डिंग। तो यहाँ पर आप देखिए, ये जैसे वन बाई टेन यूनिट कर रहा है, ये वन बाई ट्वेल्व यूनिट कर रहा है, तो वन बाई टेन यूनिट और वन बाई ट्वेल्व यूनिट, ये हो गया ए का शेयर और ये हो गया बी का शेयर। तो यहाँ से आप देखो ट्वेल्व बाई टेन आ गया, मतलब कि six by five, six by five into six thousand आप करोगे, सिक्स बाई फाइव इंटू में एलेवन, तो ये आपका आ जाएगा सिक्स बाई फाइव, सॉरी यहाँ पर देख लेते हैं, थोड़ा सा मिसमैच हो जाएगा। सिक्स बाई फाइव जो आ गया ये ए बाई का, ए बाई बी का शेयर आ गया, मतलब छः हज़ार का जो होगा सिक्स बाई एलेवन जो होगा सिक्स थाउजेंड का, ये ए को इतने रुपीज़ मिलेंगे और बी को इसके five by eleven into six thousand rupees इसको मिलेंगे। तो बिल्कुल सिंपल सा ही है, जैसे आप यहाँ पे क्वेश्चन करते हैं बिल्कुल इसी से ही जुड़ा हुआ है। तो बिल्कुल बेसिक क्वेश्चंस होंगे। उसके बाद हम पढ़ेंगे पाइप एंड सिस्टर्न के बारे में, मतलब पानी की टंकी और जो पाइप होता है, पाइप भर रहा है कुछ पानी की टंकी को, उस पर बेस्ड क्वेश्चन, तो बिल्कुल इसी से ही रिलेटेड है। तो आज के ये वीडियो एंड करते हैं यहाँ पर, और अगर आपके इसके बाद भी कोई क्वेश्चन है या आपके कोई डाउट्स हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं।
और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें। और आज का ये वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं और इसके नेक्स्ट वीडियो में जो डिफरेंट टाइप्स के इसके क्वेश्चंस बचे हुए हैं वर्क एंड टाइम के, उसको करेंगे, जैसा कि हमने अभी पढ़ा हुआ है, इसी से ही आपके रिलेटेड होंगे। और आज का वीडियो यहाँ पर एंड करते हैं।